रोजाना मंडी भाव के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी जरू दबाएं भाईयो इस तीन चार मिनिट की वीडियो में देंगे आपको मंडी के पूरे बाजार की जैनकरी भाईयो आपसे सिर्फ एक अन्रोद है वीडियो को अन तक पूरा जरूर देखें और लाइक, सेर या फिर कमेंट में से एक तो जरूर करें क्योंकि बड़ी मेहनत और प्यार से वीडियो बनाते हैं हमारी मेहनत की सफलता इसी में है आप वीडियो को पूरा देखें यह वीडियो हमारी मंडी रिपोर्ट की वीडियो का पहला भाग है इससे अलग हमारी वीडियो का दूसरा भाग भी है जिसमें सब्जियों और फलों के बाजार भाव का महोल आपके साथ सांजा करेंगे हर दिन करनाल मंडी में शाम को आलू की आवक अच्छी होती है लोकल माल की आवक होती है और बोली भी होती है किसान भाई उसी हिसाब से अपना प्रोग्राम बनाए और ज्यादा जानकारी के लिए अपने आरती भाई से संपर्ख करें नए आलू में बड़िया आलू का बाजार जो है 250 रुपे से लेकर 300 रुपे कटा रहा है एक कट्टे में 50 किल आलू होते हैं भाईयो प्याज में उतार चड़ा फिर से शुरू हो चुका है 6-7 दिन पहले तक प्याज के डाम 20 रुपे से नीचे आ चुके थे 2-3 दिन से प्याज में हलका सा उच्छाल देखने को मिल रहा है या उच्छाल स्थाई है या आस्थाई है इसके बारे में अभी कुछ नहीं कहा जा सकता है इसके पीछे का एक कार्ण यह भी हो सकता है कि ट्रक ड्राइवर द्वारा की गई हड़काल जिससे माल के ट्रांस्पोर्ट में दिक्कते हा रही है आज करनाल मंदी में प्याज का बाजार भाव इस परकार से रहा है प्याज नासिक 23 रुपे से लेकर 25 रुपे किलो बढ़िया माल दिका है प्याज MP 22 रुपे से 24 रुपे किलो तक चला है और प्याज राजिस्थान अलवर भावियो 17 रुपे से लेकर 22 रुपे किलो तक बढ़िया माल रहा है कोई भाई मंदी में फल सब्जों का आड़क का काम करना चाहता है तो किराय के लिए दुकान खाली है दिये गए नमरों पर संपर्क करें लैसुन की आबक अब मंदी में बहुती कम देखने के लिग रही है बाजार अभी उपर यह है लैसुन की विस्त्रिक जानकारी के लिए आप हमारी कल वाली वीडियो जुरूर देखें लैसुन का बाजार 150 रुपे से 210 रुपे तक चला हुआ है क्वाल्टी के इसाब से भाईयो यह था आज करनाल मंदी में आलू प्याज और लैसुन का बाजार भाव वीडियो भाग एक अगली वीडियो के लिए आप हमारे चैनल से जुड़े रहें इस वीडियो से जुड़ा अगर आपके मन में कोई भी सवाल है तो आप हमें कॉल कर सकते हैं वीडियो के ल ताकि हमारी हर वीडियो की जानकारी आप तक पहुंच सकें